CINEMA SHAUKEENS सबका स्वागत करता है। आज हम बात करने वाले हैं S.W.A.T under siege के बारे में। यह कहानी है S.W.A.T टीम की, जिन्हें एक मिस्टीरियस आदमी मिलता है जिसे सारे स्कॉर्पियन कह के बुलाते हैं। और जैसे जैसे इनके सामने स्कॉर्पियन का राज आता है, इन सब के होश उड़ जाते हैं। कहानी की शुरुआत होती है और हम ट्रेविस हॉल नाम के एक आदमी को देखते हैं जो S.W.A.T टीम का हेड है। तभी उसे उसके सुपीरियर का कॉल आता है जो उसे कहती है कि तुम्हें अभी के अभी हेडक्वार्टर आना है। तब ट्रेविस भी निकल पड़ता है। सारे के सारे लोग न्यू ईयर की छुट्टियां मना रहे हैं, लेकिन ट्रेविस अभी भी काम करना चाहता है, इसीलिए वो पहुंचता है अपने हेडक्वार्टर। तब उसकी मुलाकात होती है अपने सुपीरियर से जिसका नाम है एलेन। फिर एलेन सारी बातें बताने लगती है ट्रेविस को कि डीईए ने इनसे मदद मांगी है, जल्दी वो लोग रेड मारने वाले हैं। उनका मानना है कि कार्टेल की एक मीटिंग होने वाली है जहाँ पर इनके पास बहुत सारा ड्रग्स होगा और तभी हम उन्हें पकड़ सकते हैं। तब ट्रेविस भी तैयार हो जाता है, वो अपनी टीम को तैयार करता है और ये लोग यहाँ से निकल पड़ते हैं। लेकिन इनके साथ अभी दो डीईए एजेंट भी हैं जो इन्हें बताते हैं कि हमारा निशाना सिर्फ एक ही कंटेनर है जिसके ऊपर स्कॉर्पियन बना हुआ है, बाकी चीजों को हमें छूना भी नहीं है और हमें उन पर हमला भी नहीं करना, हमें सिर्फ सबूतों को इकट्ठा करना है ताकि हम उन्हें पकड़ सकें। तब सारे लोग इस बात को हल्के में लेते हैं, कोई भी इस बारे में ज्यादा नहीं सोचता, सब हंसी मजाक में मशगूल होते हैं। और थोड़ी देर के बाद ये लोग पहुंच जाते हैं उस जगह पे। तब धीरे धीरे ये लोग हर जगह घूमने लगते हैं, इन्हें कोई भी कहीं भी नजर नहीं आता। तब इनका अप्रोच और भी कैजुअल हो जाता है, लेकिन थोड़े वक्त के बाद इन्हें वो कंटेनर मिल जाता है जिसके ऊपर स्कॉर्पियन बना हुआ है। लेकिन अब ये लोग कंटेनर के पास जाते उससे पहले कार्टेल वाले इन पे हमला कर देते हैं। इन पे चारों तरफ से अंधाधुंध गोलियां चलने लगती है। तब ये लोग भी सीरियस होते हैं, अपनी बंदूकें निकालते हैं और एक एक करके सारे कार्टेल के मेंबर्स को मारने लगते हैं। और एक वक्त के बाद इनकी जीत होती है। लेकिन इनके लिए अच्छी बात यह है कि इनके पास एक कार्टेल का मेंबर है जो अभी भी जिंदा है। इस आदमी का नाम है डिएगो। डिएगो को इन लोगों ने इसीलिए जिंदा रखा है ताकि इससे ये लोग पूछताछ कर सकें और इन्हें लगता है कि सारी चीजें खत्म हो गई हैं। फिर सारे सिपाही इधर उधर घूमने लगते हैं और हर एक कंटेनर के पास जाते हैं। इन्हें पता नहीं होता कि कार्टेल का एक और मेंबर जिंदा है जो इनके ऊपर आरपीजी छोड़ता है। तब यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा ब्लास्ट होता है जिसमें कई सारे S.W.A.T के मेंबर्स मारे जाते हैं। मगर ट्रेविस जैसे ही उस आदमी को देखता है, एक ही गोली में उसका काम तमाम कर देता है। तब ये लोग पहुंचते हैं स्कॉर्पियन वाले कंटेनर के पास और उसे खोलते हैं। लेकिन खोलते ही ये लोग आश्चर्यचकित रह जाते हैं क्योंकि अंदर कोई भी ड्रग्स नहीं है। अंदर एक आदमी को इन लोगों ने बांध करके रखा है जिसके पीठ पे स्कॉर्पियन का टैटू बना है। ये आदमी कुछ भी नहीं बोलता। ये लोग इससे बहुत सारे सवाल जवाब करते हैं लेकिन इन्हें कोई भी जवाब नहीं मिलता। तब ट्रेविस निश्चय करता है कि वो सबको लेकर के आएगा पुलिस स्टेशन। वो डिएगो को भी पकड़ता है और इस आदमी को भी, और सारे लोग आ जाते हैं वापस। लेकिन जैसे ही इलेन को यह बात पता लगती है वो ट्रेविस पे गुस्सा हो जाती है और कहती है कि तुम उस आदमी को यहाँ पर लेकर के क्यों आए हो, तुम्हें उसे डीईए को सौंप देना चाहिए था। तब ट्रेविस कहता है कि मैं ऐसा नहीं कर सकता, मुझे भी इस आदमी से पूछताछ करनी है कि आखिर ये आदमी इतना खास क्यों है कि कार्टेल वालों ने इसे ऐसे बंधक बना करके रखा था। एक बार मैं इससे पूछताछ कर लूं तब मैं इसे डीईए के हवाले कर दूंगा। लेकिन इलेन को ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। लेकिन अब ट्रेविस पूछताछ करने वाला है इस आदमी से। तभी हम लार्स नाम के एक माफिया को देखते हैं। लार्स वही आदमी है जिसने उस आदमी को बंधक बनाया था। उस आदमी को सारे लोग स्कॉर्पियन कह के बुलाते हैं।
और यहीं पर हम लार्स के साथ उसके बिजनेस पार्टनर को भी देखते हैं जिसका नाम है फिनिक्स। तभी लार्स का फोन बजता है। वो जैसे ही फोन उठाता है उसे पता लगता है कि स्कॉर्पियन को स्वाट टीम ने पकड़ लिया है और अभी उन लोगों ने उसे बंधक बना करके रखा है अपने हेडक्वार्टर में। तब लार्स चौंक जाता है और अपनी पूरी टीम को कहता है कि जितनी जल्दी हो सके वहाँ पे हमला करो, किसी भी हाल में स्कॉर्पियन मुझे वापस चाहिए। तब उसके सारे आदमी काम पे लग जाते हैं। तभी हम ट्रेविस को देखते हैं जो जाता है आईटी डिपार्टमेंट में और वहाँ के लोगों को कहता है कि मुझे डिएगो और स्कॉर्पियन की पूरी की पूरी डिटेल चाहिए कि आखिर उनका पूरा नाम क्या है और वो कहाँ से आए हैं। तब आईटी टीम काम पे लग जाती है और थोड़ी देर के बाद वो बताते हैं डिएगो का पूरा नाम और कहते हैं कि एक लेफ्टिनेंट है जो हंगरी में काम किया करता था, लेकिन थोड़े समय पहले से वो कार्टेल के साथ काम कर रहा है। तब ट्रेविस पूछता है स्कॉर्पियन के बारे में, लेकिन इनके पास स्कॉर्पियन के बारे में कोई भी जानकारी नहीं है, कोई भी नहीं जानता कि आदमी कौन है, कहाँ से आया है। तब ट्रेविस पूछताछ करने जाता है स्कॉर्पियन से कि कहीं स्कॉर्पियन ही अपने बारे में बता दे और दूसरी तरफ अपनी साथी को भेजता है डिएगो से पूछताछ करने के लिए। लेकिन जैसे ही वो डिएगो से सवाल पूछती है, डिएगो अपना सर पटकने लगता है टेबल पे और वो ऑफिसर उसे नहीं रोक पाती। तब वो बाहर जाती है मदद लाने के लिए। इसी बीच ट्रेविस पूछता है स्कॉर्पियन से कि तुम कौन हो। तब स्कॉर्पियन कहता है कि तुम डिएगो से क्यों नहीं पूछते, वो मेरे बारे में बेहतर बता पाएगा। तब ट्रेविस जाने लगता है डिएगो के पास, लेकिन जैसे ही वो उसके सेल में जाता है देखता है कि डिएगो की मौत हो गई है। उसने अपना सर इतनी बार टेबल पे पटका कि उसकी मौत हो गई। तब वो वापस आता है स्कॉर्पियन के पास और उसे पूरी बात बताता है। तब स्कॉर्पियन कहता है कि मैं तुम्हें ये नहीं बता सकता कि मैं कौन हूँ और कहाँ से आया हूँ, लेकिन मैं तुम्हें इतना बता सकता हूँ कि कुछ ही देर में यहाँ पे दो फेडरल ऑफिसर आएंगे जो यहाँ से मुझे लेकर के जाना चाहेंगे। लेकिन सबसे खास बात यह है कि वो कोई भी ऑफिसर नहीं होंगे, वो सिर्फ भाड़े के टट्टू होंगे। तब इन बातों को सुनने के बाद ट्रेविस भी चौंक जाता है और आता है स्कॉर्पियन के सेल से बाहर। तब उसे बताया जाता है कि बाहर दो एफबीआई एजेंट्स आए हैं। फिर ट्रेविस उनसे पूछताछ करने लगता है और लेकर के आता है अंदर। लेकिन जब ट्रेविस उनकी आइडेंटिटी के बारे में बात करता है तब इनके पास कोई भी जवाब नहीं होता और ट्रेविस को भरोसा हो जाता है कि स्कॉर्पियन ने उसे सच कहा था। लेकिन जैसे ही इन दो लोगों को पता लगता है कि अब ट्रेविस को उन पर शक हो गया है, तब वो अपनी बंदूकें बाहर निकाल लेते हैं। लेकिन ट्रेविस भी इस चीज के लिए तैयार था, इसीलिए वो दोनों पे हमला कर देता है। बहुत देर तक इनके बीच लड़ाई होती रहती है और इसी बीच ट्रेविस एक आदमी को मार देता है, लेकिन दूसरा आदमी अभी भी उस पर हमला कर रहा है और ट्रेविस भी उसका मुंह तोड़ जवाब दे रहा है। तभी ट्रेविस के साथी यहाँ पे आ जाते हैं और दूसरे आदमी को बंधक बना लेते हैं। तब वो कहता है कि तुम लोग हमें ज्यादा देर तक नहीं रोक पाओगे, अगर स्कॉर्पियन को हमारे हवाले नहीं किया तब ऐसे ही यहाँ पर लोग आते जाएंगे। फिर ट्रेविस पहुंचता है स्कॉर्पियन के सेल में। तभी वो देखता है कि स्कॉर्पियन यहाँ पे नहीं है, सिर्फ उसकी हथकड़ी पड़ी है। इसी बीच स्कॉर्पियन हमला कर देता है ट्रेविस पे और ट्रेविस के पास उसके हमलों का कोई भी जवाब नहीं होता। स्कॉर्पियन एक बहुत ही बेहतरीन फाइटर है। स्कॉर्पियन ट्रेविस की बंदूक छीनता है और अंत में उस पर बंदूक तान देता है, लेकिन गोली चलाने के बजाय उसकी बंदूक उसे वापस करके कहता है कि यहाँ पर ऐसे ही लोग आते रहेंगे, इसीलिए ऐसे हमले के लिए तैयार हो जाओ और मुझे भी लड़ने दो, क्योंकि तुम्हें पता भी नहीं है कि तुम्हारा मुकाबला किससे है। तब इस बात को सुनते ही ट्रेविस स्कॉर्पियन को लेकर के जाता है दूसरे सेल में और थोड़े वक्त के बाद एलेन और ट्रेविस दोनों पहुंचते हैं स्कॉर्पियन के पास और उसे सवाल जवाब करना शुरू करते हैं कि आखिर स्कॉर्पियन है कौन। तब स्कॉर्पियन कहता है कि मैं एक अंडर कवर स्पेशल एजेंट हूँ और मेरे पास कुछ ऐसा है जो बिलियन ऑफ डॉलर्स का है, जिसे पाने के लिए क्रिमिनल्स कुछ भी करेंगे। मेरे पीछे एक माफिया पड़ा हुआ है जिसका नाम है लार्स। लार्स छोटे छोटे देशों पे कब्जा करता है और मेरे पास उसकी सबसे बड़ी अमानत है और वो अपनी जान भी दे देगा इस चीज को पाने के लिए। तो तुम सब के लिए अच्छा यही है कि चौकन्ने रहो, हर वक्त हम पे हमला होने वाला है। तब इस बात को सुनने के बाद ट्रेविस भी चौंक जाता है। ट्रेविस को भी पता है कि लार्स कितना खतरनाक आदमी है और लार्स क्या कर सकता है। तब ट्रेविस और एलन निश्चय करते हैं कि वो लोग स्कॉर्पियन को दूसरी जगह भेज देंगे जहाँ पर ज्यादा सिक्योरिटी हो। तब स्कॉर्पियन इन्हें कहता है कि तुम्हें पता भी नहीं है, तुम लोगों के बीच एक घुसपैठिया है जो हर वक्त की खबर उसे दे रहा होगा। तब ट्रेविस कहता है कि हमें स्कॉर्पियन को किसी ऐसी जगह पे लेकर के जाना पड़ेगा जहाँ पर लार्स इसके पास ना पहुंच सके। तब ये लोग भी जाने की तैयारी करने लगते हैं। इसी बीच हम लार्स को देखते हैं जो अपने हैकर को कहता है कि वो सारे कैमराज को हैक करे, स्वाट टीम के अगल बगल में जितने भी कैमराज हैं। फिर वो स्वाट हेडक्वार्टर को बड़े ही ध्यान से देखने लगता है। तभी वो देखता है कि ये लोग स्कॉर्पियन को यहाँ से लेकर के जा रहे हैं, लेकिन लार्स की टीम वहाँ पर पहुंच चुकी है। लार्स का एक स्नाइपर ने उन पर निशाना लगा रखा है, वो जल्दी ही ट्रेविस को मार देगा। तभी स्कॉर्पियन इस चीज को देख लेता है कि ट्रेविस को निशाना बनाया जा रहा है। तब वो ट्रेविस को आगाह करता है, लेकिन ट्रेविस जब तक नीचे छुपता तब तक स्नाइपर कई सारी गोलियां चला देता है, इसीलिए इनकी गाड़ी पलट जाती है। और गाड़ी के पलटते ही लार्स के लोग उसे चारों तरफ से घेर लेते हैं और वैन के दरवाजे को काट रहे हैं ताकि वो स्कॉर्पियन को पकड़ सके। लेकिन स्कॉर्पियन इस चीज को देख लेता है। फिर वो अपनी हथकड़ी को रख देता है दरवाजे के बीच में, तो दरवाजे के साथ साथ उसकी हथकड़ी भी कट जाती है। अब स्कॉर्पियन आजाद है और इतनी आसानी से वो किसी के भी हाथ नहीं आने वाला। एक एक करके गुंडे उसके पास आते जाते हैं और स्कॉर्पियन सबको ढेर करते जाता है, वो किसी के भी हाथ नहीं आता। तभी हम एलन को देखते हैं जो आईटी टीम के साथ है। फिर उन्हें पता लग जाता है कि इनकी टीम के साथ क्या हुआ है। तब एलन कांटेक्ट करने लगती है एफबीआई से, लेकिन इसी बीच इन्हें पता लगता है कि इनके सिस्टम को हैक कर लिया गया है, ये किसी से भी कांटेक्ट नहीं कर पाएंगे। तब एलन और परेशान हो जाती है। इसी बीच हम लार्स को देखते हैं जो बहुत ही ज्यादा गुस्से में है क्योंकि उनका पहला अटेम्प्ट फेल हो चुका है, अभी तक स्कॉर्पियन उनके हाथ नहीं लगा। तब गुस्से में लार्स और भी लोगों को भेजता है और लार्स के लोगों की तादाद यहाँ पर बढ़ने लगती है जो इन पर अंधाधुंध गोलियां चला रहे हैं। स्वाट टीम के पास उनके गोलियों का कोई भी जवाब नहीं है। तब इनकी पूरी टीम घर के अंदर घुसने लगती है। पास ही में एक घर है, लेकिन जब ये लोग अंदर जा रहे होते हैं तब इनके टीम का एक सिपाही मारा जाता है, जिससे हालात और भी ज्यादा खराब हो जाते हैं। लेकिन बचे हुए सारे लोग चले आते हैं घर के अंदर। और दूसरी तरफ एलन अपनी पूरी कोशिश कर रही है कि वो कांटेक्ट कर सके एफबीआई वालों से ताकि सबके लिए मदद भेज पाए। और यहाँ पर ट्रेविस ने सारे दरवाजों को बंद करवा दिया, लेकिन लार्स के लोगों ने पूरे बिल्डिंग को घेर रखा है। वो बाहर की बिजली भी काट देते हैं और उसके साथ साथ यहाँ के सारे सिग्नल कनेक्शंस भी। तो किसी के भी फोन में अब नेटवर्क नहीं है। ये सारे चाह करके भी किसी को भी कांटेक्ट नहीं कर पाएंगे। तब इनकी परेशानियां बढ़ने लगती है।
इसी बीच यहाँ का टेलीफोन बजता है और इन्हें समझ में नहीं आता कि किसका कॉल है। तब ट्रेविस फोन उठाता है और उसे लार्स की आवाज सुनने को मिलती है। लार्स ट्रेविस को कहता है कि मेरी कोई भी दुश्मनी नहीं है तुम लोगों के साथ, तुम लोगों के पास मेरा एक आदमी है जो मेरे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर तुम लोगों ने उसे मेरे हवाले कर दिया फिर मैं किसी को भी चोट नहीं पहुंचाऊंगा, तुम सब अपने अपने रास्ते वापस जा पाओगे। लेकिन ट्रेविस लार्स से नहीं डरता। वो उसे कहता है कि चाहे जो करना है कर लो, स्कॉर्पियन यहीं पर रहेगा, हम उसे तुम्हारे हवाले नहीं करने वाले। तब लार्स आग बबूला हो जाता है और कहता है कि अब तुम लोग एक एक करके मरने वाले हो, लेकिन तुम लोगों के साथ तुम्हारा सारा परिवार भी मारा जाएगा। और इतना कहते ही वो सबका नाम लेने लगता है और उनके बीवी बच्चों का भी कि तुम्हारे मरने के बाद मैं उन सबको मारूंगा। तब सारे लोग डरने लगते हैं और जैसे ही स्कॉर्पियन इस बात को सुनता है वो लार्स को कहता है कि तुम किसी को भी चोट नहीं पहुंचाओगे, तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारे पास आऊं तो मैं तुम्हारे पास आ रहा हूँ, इन सबको छोड़ दो। फिर लार्स भी मान जाता है, लेकिन ट्रेविस स्कॉर्पियन को कहता है कि हम तुम्हारी जान खतरे में नहीं डाल सकते, मेरे पास एक प्लान है। तब वो सबको प्लान बताने लगता है और स्कॉर्पियन को कहता है कि तुम स्वाट टीम के कपड़े पहनोगे, अभी अभी हमारे एक साथी की मौत हुई है जिसकी कदकाठी तुम्हारे जैसी थी और रंग भी काला था, हम उसे एक स्ट्रेचर पे बांधने वाले हैं तुम्हारे कपड़े पहना के, और धीरे धीरे हम उसे खिड़की के पास लेकर के जाएंगे और इसी बीच हमारे पास पूरा मौका होगा उन पे हमला करने का और तुम्हें बचाने का भी। तब सारे लोग ऐसा ही करते हैं। स्कॉर्पियन स्वाट टीम के कपड़े पहन लेता है और धीरे धीरे वो लोग उस लाश को आगे करने लगते हैं स्कॉर्पियन के कपड़े पहना के। धीरे धीरे लार्स के लोग आगे बढ़ रहे हैं स्कॉर्पियन को पकड़ने के लिए। लार्स भी यहाँ पर आ चुका है। तभी लार्स को अंदाजा हो जाता है कि ये लोग गद्दारी करने वाले हैं। तब वो अपनी पूरी टीम को वापस बुलाता है। जैसे ही लार्स के लोग वापस जाते हैं, ट्रेविस की टीम समझ नहीं पाती कि आखिर ये क्या हो रहा है। तभी एलन देखती है कि कैमरे में एक फ्लिकर नजर आ रहा है, एक लाइट जल बुझ रही है, इसका मतलब है कि कोई धोखा कर रहा है उनके साथ। तब एलन भी भाग करके जाने लगती है उस बिल्डिंग की तरफ। तब तक ट्रेविस अपनी पूरी टीम के साथ वापस आ चुका है। वो सबको देखता है। तब उसे पता लगता है कि इनका एक साथी गायब है जिसका नाम है वार्ड। तब वो जाता है उसे ढूंढने के लिए। तभी हमें पता लगता है कि इनके बीच वार्ड ही गद्दार था और अभी उसके पास एक एफबीआई एजेंट है जिसे उसने पकड़ रखा था। ये एफबीआई एजेंट भी लार्स के लिए काम करता है। ये लोग अभी नीचे जा रहे हैं ताकि यहाँ के सिक्योरिटी सिस्टम को डिसेबल कर सके। लेकिन जैसे ही ये लोग नीचे पहुंचते हैं इन्हें पता लग जाता है कि एलेन यहाँ पर आ चुकी है। तब इस चीज का फायदा उठा करके एफबीआई एजेंट मार देता है वार्ड को। तभी एलेन उस पर हमला कर देती है। बहुत देर तक इन दोनों के बीच गोलियां चल रही होती है। तभी यहाँ पर ट्रेविस आ जाता है और एलेन उसे पूरी बात बताती है कि इतने दिनों से वार्ड हमारे बीच ही था और वो सारी की सारी खबरें पहुंचा रहा था लार्स के पास, और यहीं पर एक एफबीआई एजेंट है जो लार्स के साथ मिला हुआ है। अगर हमने उसे नहीं मारा तो वो सारे के सारे सिक्योरिटी सिस्टम को डिसेबल कर देगा और यहाँ के लॉक्स को भी। तभी वो एजेंट यहाँ के सारे सिक्योरिटी सिस्टम को डिसेबल कर देता है। लेकिन अब एलेन उसके सामने है। इन दोनों के बीच घमासान लड़ाई होने लगती है। तभी वो एजेंट बंदूक निकालता है और एलेन को मारने की कोशिश करता है, लेकिन वो एलेन को मारता उससे पहले ट्रेविस उसे मार देता है। लेकिन अब यहाँ का सिक्योरिटी सिस्टम डिसेबल हो चुका है और धीरे धीरे करके सारे दरवाजे खुल जाते हैं। तब लार्स के सारे लोग अंदर आ जाते हैं। अब इनके पास कोई भी सुरक्षा नहीं है और जैसे ही लार्स के लोग अंदर आते हैं वो इन पर अंधाधुंध गोलियां चलाते हैं और हर तरफ स्वाट के मेंबर्स की लाशें बिछा देते हैं। तब बचे हुए लोग भाग करके जाने लगते हैं बेसमेंट की तरफ। इसी बीच हम एलिन को देखते हैं जो आगे बढ़ रही है। तभी उसके सामने फिनिक्स आ जाती है और इन दोनों के बीच लड़ाई होने लगती है। बहुत देर तक ये दोनों ऐसे ही लड़ते रहते हैं, लेकिन अब एलेक्स फिनिक्स पे भारी पड़ती उससे पहले लार्स आकर के एलेन को बेहोश कर देता है और फिनिक्स को कहता है कि हमें स्कॉर्पियन को ढूंढना है। तभी हम ट्रेविस को देखते हैं जो बाकी लोगों के साथ आगे बढ़ रहा होता है, लेकिन उसे पता है कि उसके पीछे कितने सारे लार्स के लोग आ रहे हैं। तभी एक दरवाजा खुलता है और दरवाजे के अंदर से स्कॉर्पियन बाहर आता है एक बड़ी सी मशीन गन लेकर के, और ट्रेविस को कहता है कि झुक जाओ। ये सारे लोग जैसे ही झुकते हैं, स्कॉर्पियन लार्स के सारे लोगों को मौत के घाट उतार देता है और उन्हें मारते ही ट्रेविस के लोगों को कहता है कि पास में ही एक टनल है, तुम सारे लोग यहाँ से बाहर निकलो, लेकिन बाहर निकलते ही पुलिस वालों से कांटेक्ट करना, हमें यहाँ पर मदद चाहिए। तब ट्रेविस स्कॉर्पियन को कहता है कि मैं भी तुम्हारे साथ हूँ, मैं बाहर नहीं जा रहा, एलिन अभी भी अंदर है, हमें उसकी जान बचानी है। तब सारे सिपाही बाहर चले जाते हैं, लेकिन ये दोनों जाने लगते हैं ऊपर और एक वक्त के बाद अलग अलग हो जाते हैं ताकि जल्दी इन्हें एलिन मिल जाए। लेकिन इसी बीच इनका मुकाबला होता है फिनिक्स और लार्स से। ट्रेविस के पीछे फिनिक्स लग जाती है और स्कॉर्पियन के पीछे लार्स। बहुत देर तक ये लोग लड़ते रहते हैं। स्कॉर्पियन भागता है और लार्स उस पर गोलियां चलाता है। तब स्कॉर्पियन भी लार्स पे गोलियां चलाता है और लड़ते लड़ते ये लोग पहुंच जाते हैं छत पे। तभी दूसरी तरफ हम देखते हैं ट्रेविस को, जिसपे फिनिक्स भारी पड़ रही है। बार बार ट्रेविस उसका मुकाबला करने की कोशिश करता है, लेकिन फिनिक्स उस पर हमला करते जाती है। तब अंत में ट्रेविस अपना दिमाग लगाता है और फिनिक्स को फेंक देता है छत से नीचे। तब फिनिक्स की भी मौत हो जाती है। और दूसरी तरफ लार्स और स्कॉर्पियन एक दूसरे पे अभी भी अंधाधुंध गोलियां चला रहे हैं। तब एक वक्त के बाद इन्हें एहसास होता है कि अब इनकी गोलियां खत्म हो चुकी हैं। तब ये लड़ने का निश्चय करते हैं, लेकिन स्कॉर्पियन से लार्स का कोई मुकाबला नहीं है। एक ही झटके में स्कॉर्पियन लार्स का काम तमाम कर देता है। यहीं पर लार्स की मृत्यु हो जाती है। तभी ट्रेविस पहुंचता है एलेन के पास, उसे होश में लाता है और ये सारे लोग बाहर चले आते हैं। अब ये लोग इंतजार कर रहे हैं फेडरल ऑफिसर्स का। तब स्कॉर्पियन इन्हें पूरी सच्चाई बताता है। वो अपना एक नकली दांत निकाल करके बाहर रख देता है और कहता है कि इसमें एक माइक्रोचिप है जिसमें बिलियन डॉलर्स का डेटा है। लार्स इसी जानकारी के पीछे था, लेकिन इतना कहने के बाद वो इस चिप को दे देता है यहाँ पर ट्रेविस को। तब ट्रेविस भी इस बारे में सोचने लगता है, लेकिन इसी बीच हमें पता लगता है कि हमेशा से एलेन इस चिप के पीछे थी। उसने जानबूझ के स्वाट की टीम को भेजा था ताकि वो लोग स्कॉर्पियन को पकड़ें और ये लोग इस चिप की जानकारी निकलवा लें। और अब एलेन को पता लग चुका है कि चिप कहाँ पे है। तब वो अपनी बंदूक बाहर निकालती है और गोली चला देती है स्कॉर्पियन पे, लेकिन वो गोली जाकर के लगती है उसके कंधे पे। तब वो गोलियां चलाने लगती है ट्रेविस पे। इसी बीच ट्रेविस के हाथ से वो चिप नीचे गिर जाती है और वो जाके छुप जाता है। तब एलेन उस चिप को उठाती है और यहाँ से भागने लगती है। वो भागती हुई पहुंचती है जंगल के बीचों बीच, लेकिन ट्रेविस अभी भी उसके पीछे है। वो बंदूक लेकर के उसका पीछा कर रहा है। तभी एलेन उस पर हमला कर देती है और एक वक्त के बाद अब ट्रेविस जख्मी हो जाता है। फिर भी वो एलेन से लड़ता है और अंत में उस पर बंदूक तान देता है, लेकिन एलेन को कहता है कि मैं तुम्हें मारना नहीं चाहता, अगर तुम अपने आप को मेरे हवाले कर दो तब तुम जिंदा रह सकती हो। तब एलन भी अपने आप को हवाले कर देती है और ये लोग वापस आ जाते हैं। तब तक पुलिस वाले आ चुके हैं इनकी मदद के लिए। वो एलन को गिरफ्तार करके लेकर के चले जाते हैं और ट्रेविस को ले जाते हैं स्कॉर्पियन की लाश को पहचानने के लिए। लेकिन जैसे ही ट्रेविस उसकी लाश को देखता है वो समझ जाता है कि यह स्कॉर्पियन नहीं है। स्कॉर्पियन ने फिर से गेम खेला है। वो अपने कपड़े किसी और को पहना के यहाँ से भाग गया है। लेकिन ट्रेविस ये सच्चाई किसी को नहीं बताता। वो सबको कहता है कि यह स्कॉर्पियन ही है। और इन सारी चीजों को निपटाने के बाद अब फाइनली ट्रेविस जाता है अपने घर, अपने बीवी बच्चों के पास, और उनके साथ ही न्यू ईयर सेलिब्रेट करता है। फिर इसी के साथ ये film यहीं पे खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, हमारी आज की ये वीडियो यहीं पे खत्म होती है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.